नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे चैनल पर market Ki information पर। सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ हंड्रेड सब्सक्राइबर क्रॉस करने का, और आपका प्यार इसी तरह बना रहे, बस यही चाहता हूँ, आशा करता हूँ। और मैं आपकी जितनी चाहे उतनी हेल्प करूँ। जितने बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया और मुझे बहुत अच्छा लगा कि बहुत सारे लोग जानना चाहते थे और बहुत सारे लोगों को मैंने जवाब भी दिया। और ये मैं बहुत अच्छा लगा कि मतलब जब बेसिकली आप इंटरेक्ट होते हो किसी से तो मुझे भी आ, उतनी ही खुशी होती है। तो मैं थोड़ा सा और आज बात करना चाहूँगा caplinpoint के बारे में। caplinpoint को देख सकते हैं आप 536 पर आके ये बंद हुआ है, ठीक है। इनिशियली अगर आप देखें तो ये एक आज के चार्ट से तो इसमें काफ़ी गिरावट है, ऑलमोस्ट छः परसेंट की गिरावट थी, ठीक है। लेकिन आज अगर आपने देखा तो ये वाला जो रेजिस्टेंट है ना, ये वाला रेजिस्टेंट यहाँ पर लगा हुआ है। चलो एक और लेवल जो है उसकी बात कर लेते हैं। फाइव डेज़ के अंदर में भी ये कहाँ से था? ये लेवल था फाइव फोर्टी फोर का और आज कहाँ पर है? फाइव थर्टी सिक्स पर है, ठीक है। तो आपने देखा ये उस लेवल पे आ गया एक ऊपर जाके। और भाई ये हाई जो बना था ना, ये था केवल एक्सपेक्टेशन पे कि इसका जो क्वार्टर रिजल्ट है वो अच्छा आएगा, जंप आएगा, तो ये रैली ऐसे होता। लेकिन इसका क्या हुआ, इसने डीमोरोज किया और मार्केट नाखुश हुआ और वापस से वहीं पर आ गया। क्योंकि ये जब आप अगर आप देखेंगे लास्ट के एक मंथ में अगर किसी शेयर में अगर कोई चढ़ेगा तो एक एक नॉमिनल तरीके से चढ़ेगा। ऐसा नहीं होगा कि वो है ना जंप मार रहा है ऐसे ऐसे, वो ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे नहीं होगा ऐसे जाएगा, फिर ऐसे जा रहा है, फिर ऐसे जा रहा है भाई। तो ये सारी चीज़ थी। तो एक महीने का जब मैं आपको चार्ट दिखा रहा हूँ ना, तो अब आप देखिए जो रैली हुई ना भाई, एक महीने में शेयर था आपका तीन सौ पचहत्तर रुपये का, अगर वो चल रहा है तो ऐसे कंटिन्यूस चलना चाहिए। देखो यहाँ तक तो वो नॉर्मल चला, फिर यहाँ से उसने रैली मारी तो डायरेक्ट छह सौ को क्रॉस कर गया, तो अब उसमें करेक्शन भी हो गया, ठीक है। ये करेक्शन हुआ है, ये करेक्शन होता है तो ये उसी चीज़ का एक पार्ट है। और मैं आपको एक मैक्सिमम चार्ट के बारे में भी दिखा देता हूँ इसका। तो जो मैक्सिमम चार्ट है तो ये अपने ऑल टाइम हाई बनाकर जब यहाँ पर आया ना तो सेवन हंड्रेड एटीन का ये ऑल टाइम हाई बना है। अब मैं आपको बोलूँगा कि जिन जिन को भी लॉस हुआ है ना इसमें, जिन जिन ने भी शेयर को ऊपर में ख़रीदा है, सपोज किसी ने शेयर को सिक्स हंड्रेड पे ख़रीद लिया है, ठीक है, किसी ने शेयर को बेसिकली इस वाले पॉइंट पे ख़रीदा सिक्स सेवेंटी टू पर भी, तो मैं उनको बोलूँगा कि वो फाइव थर्टी सिक्स में उतने ही सेम क्वांटिटी के वो शेयर खरीदें ताकि वो एवरेज हो जाए। दूसरा ये है, दूसरा भी एक और पॉइंट है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। जो दूसरा शेयर है कैपलिन, ये caplinpoint है, और जो दूसरा शेयर है वो है आपके ग्लैनमार्क का शेयर, ठीक है। ग्लैनमार्क के शेयर के ऊपर मैं इसलिए आया हूँ क्योंकि इसका जो क्वार्टर रिजल्ट है ना, अब इसका क्वार्टर रिजल्ट कब आने वाला है, फ्राइडे के आसपास में आने वाला है इसका रिजल्ट, ठीक है। तो स्टिल इसमें क्या है, तीन दिन बचे हैं, तो तीन दिन क्या है इसमें रैली है, ठीक है। अगर आपको मैं दिखाऊं फाइव डे का चार्ट तो आप देखो ये यहाँ पर कितने का शेयर है, फोर फिफ्टी वन का। लेकिन क्या देखा ग्लैनमार्क में तब से तो आपको डाउनफॉल दिख रहा था, अभी क्या है, रैली है, ठीक है। लेकिन ये रैली ऐसा नहीं जा रहा, ऐसे ही जा रहा है जो कि होना चाहिए, ठीक है। एक मंथ का मैं चार्ट दिखाऊं आपको तो अब आप देखें जब ये शेयर यहाँ पर आके रुका हुआ था ना फोर फिफ्टीन पे आके, कहाँ से जाकर मैं सिक्स मंथ की बात करूंगा तो फाइव सेवेंटी फाइव था, ठीक है, ठीक है। और उसके बाद में फिर गिरना स्टार्ट हुआ ये नीचे, तो ये 575 टच करके आया ग्लेनमार्क और उसके बाद में फिर नीचे गिरा और अभी इसका लेवल देखिए, अभी ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है पूरी पूरी तरीके से, ठीक है। ये देखो आराम से 478 तक आ गया है, जो कि यहाँ से एक, एक बार ये रॉकेट बना था इस, इस लेवल पे आके। तो ये जो शेयर है इसका क्वार्टर रिजल्ट आने वाला है। फंडामेंटली मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा। caplinpoint के साथ जो रहना चाहते हैं वो मैं अभी भी स्टिल कह रहा हूँ कि होल्ड करें। ये वाला शेयर मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसका जो फाइनेंशियल रिजल्ट है वो फ्राइडे के आसपास आने वाला है, ताकि आपको अगर कोई थोड़ा बहुत करेक्शन करना हो अपने शेयर के अंदर में, लाइक अगर आपको थोड़ी सी रिकवरी करनी हो तो आप ग्लेनमार्क में जाके और ग्लेनमार्क में आप जा सकते हैं। शेयर ऑलमोस्ट I think जहाँ तक मुझे लगता है कि 500 तक टच कर लेगा, जो कि शुरू हुआ कब से, अगर आप देखें तो ये शुरू हुआ है कब से, फाइव फोर्टीन यहाँ पर, five four hundred fifteen, sorry four hundred fifteen से शुरू हुआ था और रैली को लेकर ये फोर सेवेंटी एट तक आ गया और ये फाइव हंड्रेड तक चला जाएगा। तो ऑलमोस्ट वही हुआ है, ऑलमोस्ट वही हुआ है, एटी फाइव रुपीज़ का रैली है। लेकिन ये ऐसा नहीं है, ये ऐसा भाग रहा है, ऐसा भागेगा तो ऐसा गिरेगा भी। देखो जो शेयर ऊपर जाता है ऐसे, वो शेयर नीचे भी आता है। कल अगर आपने देखा होगा तो मैं आपको बता देता हूँ, देखो जितने भी लैब के शेयर थे मैंने आपको दिखाया था कल लास्ट वीडियो में भी, सब पे ये था, ये ऐसे रॉकेट बने हुए थे। लेकिन अगर आप आज देखोगे तो वो ऐसे भी हैं, ऐसे भी हैं सारे, ठीक है। चाहे आप लॉरस लैब की बात करो, चाहे आप इप्का लैब की बात करो, ठीक है, वो सारे लैब वाले शेयर में आज गिरावट है। कल आईओएल केमिकल को अगर आपने देखा होगा तो आईओएल केमिकल में भी सौ रुपए तक का तेजी था, ठीक है। अगर आ, आज आप देखेंगे तो फिफ्टी रुपीज माइनस भी है आईओएल केमिकल। तो देखिए जो, जो जैसा रैली कर रहा है ना ऐसे, तो वो वैसा ही गिर रहा है। भाई रिलायंस का शेयर तो उससे महंगा है दो हज़ार का, तो उसमें शेयर डिफरेंस के हिसाब से उसमें ज़्यादा फ्लक्चुएशंस आने चाहिए। लेकिन एक छोटा शेयर जो कि पाँच सौ सात सौ रुपए के शेयर हैं उनके अंदर फ्लक्चुएशन आ रहे हैं, कितना, छह छह परसेंट का सर्किट, दस दस परसेंट का सर्किट। तो देखो जब वो सर्किट ऐसे लगता है ना तो ऐसे भी लग सकता है वो सर्किट, लेकिन रिलायंस के शेयर के अंदर ऐसा नहीं होगा। रिलायंस का शेयर अगर गिर रहा था तो अगर आपने देखा होगा रिलायंस का शेयर जब गिर रहा था तो आज बीस तीस रुपये टूट गया, कल बीस तीस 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 चालीस चालीस पचास पचास, लेकिन क्या किया, एक ही दिन में रिकवरी कर दी थी उसने उस उस शेयर की। फिर अभी आज के लास्ट दो दिन वापस से गिरा और आज उसने वापस से वहीं रिकवरी कर दी है, ठीक है। तो इन शेयर के अंदर में हो सकता है। तो फंडामेंटली मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर हम बात करते हैं ग्लेनमार्क की, तो ग्लेनमार्क के अंदर में जब आप देख रहे हैं तो ये आप देखें तो ग्लेनमार्क ने प्रॉफिट कमाया था 220 करोड़ का, और कितना इंक्रीज हुआ था शेयर में, बाईस परसेंट की जो था प्रॉफिट वो इंक्रीज हुआ था, देखो आप, ठीक है। सेल्स जो है वो इंक्रीज थी, ठीक है, seven point nine six almost eight percent increase थी, ठीक है। तो अभी इसके अंदर में प्रॉफिट आना है, ठीक है, क्योंकि अगर आप क्वार्टर वाइज क्वार्टर अगर हम बात कर रहे हैं तो आप देखिए यहाँ लॉस हुआ था, मतलब लॉस नहीं गिरा था, उसके बाद देखिए फिर यहाँ पर गिरा, फिर यहाँ पर वापस से उसने रिकवरी करी, यहाँ रिकवरी करी, यहाँ रिकवरी करी, तो अभी 220 के आसपास है, तो प्रॉफिट ऑलमोस्ट मतलब उसका इसी के आसपास आना चाहिए। अगर हम ईयर वाइज बात करते हैं तो ईयर वाइज के अंदर में आप देखें 192, 300, 400, 400, 600, 500, फिर नीचे गया, ठीक है, फिर 700, फिर 1000, फिर उसके बाद 800, 900, 700। तो अब आप देख सकते हैं कि अगर 700 है तो इसको ऑलमोस्ट 900 के आसपास में मतलब ये प्रॉफिट मारना चाहिए इस ईयर के अंदर में। होल्डिंग आप देख सकते हैं इसके अंदर भी जो है वो 46% की होल्डिंग है बेसिकली प्रमोटर्स के पास में। वहीं पर अगर हम caplinpoint को निकालते हैं तो caplinpoint ज़्यादा बेस्ट इसलिए है क्योंकि अगर आप देखेंगे ना इसका आर ओ सी ई, भाई आर ओ सी ई जब आप देख रहे हैं तो 55 देखिए, रिटर्न ऑन इक्विटी 40 है, मतलब कंपनी आपको प्रॉफिट दे रही है 40% का। सेल्स ग्रोथ देखिए 30% है, ठीक है। तो ये एक अच्छा स्टॉक है, आप इसको होल्ड करें, देखिए होल्ड करें, मैंने भी लिया है इसको, आ, मैं आपको बता देता हूँ 554 के अंदर आई थिंक शायद मैंने लिया है इसको वापस, ठीक है। मैंने मेरा ऊपर में प्रॉफिट बुक कर दिया था 593 पर, एंड मैंने आ, आ, इसको खरीदा था ऑलमोस्ट 500 के आसपास, 593 पे मेरा प्रॉफिट बुक किया। उसके बाद वापस से मैंने इसको खरीदना शुरू किया है, ठीक है, 554 पे खरीदा है मैंने आज के दिन में। और कल के दिन मैं थोड़ा सा इसको वॉच करूंगा, और कल के दिन अगर मेरे को लगता है कि ऊपर जाने वाला है तो मैं वापस बाय करूंगा, और अगर नीचे जाता है तो मैं थोड़ा वेट करूंगा कि वापस से मैं उतनी क्वांटिटी करूँ ताकि एवरेज हो जाए मेरा, क्योंकि शेयर अच्छा है, शेयर आज नहीं तो कल ऊपर जाना है। ग्लेनमार्क क्या हुआ था, ग्लेनमार्क 575 था, ग्लेनमार्क नीचे आया पूरा, ठीक है, कितना 415 आ गया भाई, 415, डेढ़ सौ रुपये नीचे आ गया, ठीक है, डेढ़ सौ रुपये अपने पॉइंट से नीचे आया। तो क्या हुआ, आज उसने रिकवरी की है ना, आज उसने 75 की रिकवरी कर ली, ऑलमोस्ट हाफ रिकवरी वो कर चुका है। कितने दिन में, एक मंथ में कर ली ना। तो ये भी शेयर रिकवरी करेगा, आप होल्ड करके रखिए, बस आपको थोड़ा सा होल्ड रखना है। अगर मैं आपको इसकी दिखाता हूँ तो आ, मार्केट कैप के हिसाब से थर्ड नंबर पे आती है ये। आप देखें कि जो प्रॉफिट था ना वो 42 है, लेकिन किसमें इसकी जो प्रॉफिट है ना वो 30% गिरा है पिछले बार के तुलना में। सेल्स है 40% गिरी है, ठीक है। तो ये जो नेगेटिविटी आई थी ना, इसकी वजह से शेयर के अंदर में डाउनफॉल आया है। और ये क्यों है? कोविड नाइन्टीन की वजह से डाउनफॉल है। तो कोविड नाइन्टीन की आज आज पुतिन ने ऑलरेडी मतलब एक ड्रग को लॉन्च कर दिया है, ठीक है, रजिस्टर कर दिया, जिसका नाम है गेम कोविड, ठीक है। और आपको पता है कि जब ये सब चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी तो ये वापस से रॉकेट बनना है, इसको वापस से रॉकेट बनना है, इसको वापस से वही ग्रोथ से ऊपर जाना है, ठीक है। अगर आपको मैं इसका वो दिखाता ना एक्सपेंस, तो एक्सपेंस इन्होंने इस टाइम पे ज़्यादा किया, क्योंकि एक्सपेंस इसलिए किया क्योंकि कोविड नाइन्टीन का ये भी कुछ ना कुछ एक्सपेंस मतलब कुछ ना कुछ इलाज ढूंढ रहे थे, तो इसलिए इनके जो एक्सपेंस थे ना इस टाइम के वो रिसर्च में लग गए हैं, ठीक है। तो इसलिए इनका जो प्रॉफिट भी है ना वो थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, ठीक है। जो एक्सपेंस है वो रिसर्च में लग गए हैं। इसकी मैं प्रमोटर होल्डिंग की बात करूंगा तो प्रमोटर होल्डिंग को अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर होल्डिंग बहुत ही अच्छी है रादर देन एवरीवन, क्योंकि 70% प्रमोटर होल्डिंग है ऑलमोस्ट, ठीक है, 70% की प्रमोटर होल्डिंग है। और मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि आप प्लीज़ होल्ड करें, डरिए मत, ठीक है। देखो जब शेयर का प्राइस ऊपर जाता है ना तब आपको ऐसा लगता है अरे यार मैं यहाँ खरीदूँ, यहाँ खरीदूँ। और हम क्या करते हैं, जब शेयर का प्राइस ऐसे चल जाता है ना, हम उसको यहाँ खरीदते हैं एकदम टॉप पे, ठीक है। और फिर क्या होता है कि वो शेयर करेक्शन करता है, करेक्शन करके वो यहाँ आता है, तो फिर वो बोलते हैं यार मेरे को तो लॉस हो गया। तो आप क्यों नहीं आप उसको पहले से यहाँ बाय करते हैं? भाई मैंने भी तो उसको 500 के आसपास में बाय किया था, 593 पे मैंने बेचा, प्रॉफिट बुक किया ना मैंने भी। तो मैं वही कह रहा हूँ कि जब आप प्रॉफ जब आप कोई शेयर चलता है तो आप क्या थोड़ा सा लेट आप उसके अंदर एंट्री करते हो, ठीक है। और क्या होता है कि जब आपको थोड़ा फंडामेंटल के आप इमोशनल वाइज उस शेयर को खरीदते हो, आपको देखना होता है कि भाई उसका क्वार्टर रिजल्ट आ गया नहीं आया, कब आने वाला है, थोड़ा सा आगे पीछे आपको देखना चाहिए, ठीक है। आपको थोड़ा सा स्टडी करना चाहिए कि उसका क्वार्टर रिजल्ट कब आने वाला है, कैसा परफॉर्मेंस किया लास्ट टाइम, इस टाइम उसका परफॉर्मेंस कैसा होगा, वो चीज़ देखकर करना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो मैं ऑटो पे बनाने वाला हूँ, ऑटो सेक्टर के ऊपर में, क्योंकि मेरे पास रिकमेंडेशन आई है ऑटो सेक्टर के लिए, तो मैं नेक्स्ट वीडियो ऑटो सेक्टर पे बनाने वाला हूँ। Thank you guys so much for watching this video. And आपको कुछ भी पूछना हो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। एंड आपका बहुत बहुत शुक्रिया वंस अगेन कि आपने सब्सक्राइबर को हंड्रेड टच किया, और uh, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। Please guys subscribe my channel and hit the bell icon for the latest video update. और आपका प्यार इसी तरह बना रहे। Thank you so much.